Metabolism उपापचय क्रिया क्या होता है, मेटाबॉलिज्म का क्या अर्थ होता है, मेटाबॉलिज्म कितने प्रकार का होता है, तो आज के इस वीडियो में इसी के बारे में जानेंगे। चलो फ्रेंड्स, मैं Nishant Pandey, चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे कि मेटाबॉलिज्म क्या होता है। वे सभी प्रक्रिया जो जीव को जीवित बनाए रखने में सक्षम होता है, उपापचयी या जैविक या जीवन प्रक्रियाएं और जैव प्रक्रम मेटाबॉलिक और लाइफ प्रोसेस कहते हैं, जैसे पोषण, श्वसन, उत्सर्जन, परिवहन आदि। ये सब मेटाबॉलिज्म उपापचय क्रियाओं का एग्जाम्पल है। दोस्तों हमारे शरीर में जितने प्रकार का क्रिया होता है, हमको नींद आना, हम खाना खाते हैं और सारी चीज़ें जो हमारे शरीर के अंदर भोजन का पाचन, सांस लेना, छोड़ना, उत्सर्जन, परिवहन, नियंत्रण, कंट्रोल और छींक आना, पसीना आना और सारी चीज़ें मेटाबॉलिज्म का एग्जाम्पल है। अब हम बात करेंगे कि मेटाबॉलिज्म उपापचय क्रिया कितने प्रकार का होता है। दोस्तों मेटाबॉलिज्म दो प्रकार का होता है। पहला उपचय क्रिया है एनाबॉलिक रिएक्शन, दूसरा अपचय क्रिया है कैटाबॉलिज्म रिएक्शन। पहला उपचय क्रिया है एनाबॉलिक रिएक्शन क्या होता है? वे क्रिया जिनमें सरल कार्बनिक पदार्थों से जटिल कार्बनिक पदार्थों का निर्माण होता है वो उपचय क्रिया है एनाबॉलिक रिएक्शन होता है। इस क्रिया में सरल कार्बनिक पदार्थ जटिल कार्बनिक पदार्थ में संश्लेषित बदल जाता है। इसका एग्जाम्पल प्रकाश संश्लेषण Photosynthesis है। प्रकाश संश्लेषण में CO2 carbon dioxide और जल H2O carbohydrate के रूप में जटिल पदार्थ में बदल जाता है। अब हम बात करेंगे दूसरा अपचयी क्रिया कैटाबॉलिक रिएक्शन क्या होता है। वे क्रिया जिनमें जटिल कार्बनिक पदार्थ सरल कार्बनिक पदार्थों में विखंडित डिवाइड हो जाता है उसे अपचयी क्रिया कैटाबॉलिक रिएक्शन कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है श्वसन, पाचन। ये जो पाचन क्रिया होता है इसमें जटिल भोजन पदार्थ होता है जो सरल पदार्थों में एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। श्वसन में भी ऐसा होता है, ऑक्सीजन को लेकर कोशिकाओं तक पहुंचाया जाता है। इसी के साथ करते हैं इस वीडियो का the end. अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर दें। आपकी कोई क्वारी हो तो प्लीज़ कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।